street food की बात की जाए और momos का ज़िक्र ना हो, ऐसा नहीं हो सकता है। momos हर किसी को पसंद आ जाते हैं, मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद हैं। लेकिन आज हम जो momos बनाएंगे उसको ना तो हम मैदा से बनाएंगे ना ही आटे से बनाएंगे। आज हम Healthy Momos बनाएंगे जो कि टेस्टी भी होंगे और क्विकली बन के तैयार हो जाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अगर आपने cabbage momos कभी ट्राई नहीं किए हैं, सिर्फ सुना है, तो आज की वीडियो देखने के बाद आप इसको ज़रूर ट्राई करोगे, क्योंकि मैंने भी जब इनको ट्राई किया तो इतनी जल्दी बन गए थे ना और इतना स्वाद लग रहे थे, बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहे थे अगर आप इसको momos की चटनी के साथ खाते हो तो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वेजिटेबल्स आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। सबसे पहले हम फिलिंग बनाएंगे। तो मैंने लिया है प्याज, टमाटर। टमाटर का जो अंदर का पल्प होता है उसको मैंने निकाल दिया है क्योंकि उसमें काफ़ी ज़्यादा वाटरी कंसिस्टेंसी होती है, पल्प की हमें ज़रूरत नहीं है। तो शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर और पनीर लिया है जिसको मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया है, ड्राई रोस्ट किया है। आप इसमें कॉर्न भी ऐड कर सकते हो या फिर अगर आपके पास शिमला मिर्च येलो और रेड वाली है तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। इसको ड्राई रोस्ट करने का मकसद ये है कि इसमें जो भी मॉइस्चर है वो रिलीज़ ना हो जब हम momos बनाएं, इसीलिए मैंने इसको ड्राई रोस्ट किया है, ऑयल का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है। इसके बाद हमें वही पैन मैंने लिया है, उसमें मैंने पानी डाल दिया है। तो पानी को मैंने पहले गर्म पानी लिया है जिससे कि हमारा टाइम थोड़ा सा बच जाए। गर्म पानी डाल देंगे और इसमें जब अच्छा सा बॉयल आप देख रहे हो काफ़ी अच्छे से ही उबल रहा है पानी। अब हम क्या करेंगे, जो कैबेज होती है उसके हम कुछ पत्ते ले लेंगे, उन्हीं का हमें यूज़ करना है। तो उसको हमें बॉईल करना है। तो जितने आप momos बना रहे हो उतने ही आप पत्ते निकाल लें, कैबेज के अलग अलग कर लें, एक एक पत्ता आपको लेना है। तो सब मैंने पाँच लिए हैं, मैं सिर्फ पाँच बना रही हूँ क्योंकि सिर्फ अपने लिए बना रही हूँ, पाँच से ज़्यादा तो मैं नहीं खा पाऊँगी, तो सिर्फ पाँच लिए हैं मैंने। आप चाहो तो ज़्यादा भी ले सकते हो। अब हमें क्या करना है, इन सभी को हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे बॉईल करना है दो मिनट के लिए, दो से तीन मिनट के लिए, जिससे कि थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए और जब हम इसमें फिलिंग को भरेंगे, ऐड करेंगे तो बाहर ना निकले। अब आप देख पा रहे हो हमारी जो फिलिंग है वो काफ़ी ज़्यादा कलरफुल लग रही है और मॉइस्चर भी नहीं है इसमें बिल्कुल। अब हम इसमें कुछ सॉसेज ऐड करेंगे। तो मैंने तंदूरी मेयोनीज़ ली है, प्लेन मेयोनीज़ ली है और इसके बाद इस, इस ये मैंने टू टेबल स्पून ली है प्लेन मेयोनीज़ और मैंने तंदूरी मेयो ली है वन टीस्पून। इसके बाद हमें चाहिए होगा पिज़्ज़ा टॉपिंग, अगर आप चाहो तो ये ऐड कर सकते हो। सॉसेज भी आप अपने हिसाब से रख सकते हो। इसके बाद मैंने इसमें टोमेटो केचप डाला था। ग्रीन सॉस मैं इसमें डालना भूल गई थी, लेकिन अगर आपके पास है तो आप ज़रूर डालना। मेरे पास भी है पर पता नहीं क्यों मैं इसमें डालना भूल गई थी। अब अगर आप चाहो तो इसमें नमक भी ऐड कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि नमक आप ज़्यादा खाते हो तो आप इसमें ऐड कर सकते हो। पर जो भी सॉसेज मैंने ऐड की हैं उनमें ऑलरेडी अपने सॉसेज मसाले हैं। क्या बोल रही हूँ मैं आज, अपने मसाले उनमें हैं, तो इसीलिए हमें अलग से इसमें कोई भी स्पाइसेस ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद मैंने ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स ऐड किया है। दोनों को मैंने एक ही बॉटल में मिक्स करके रखा हुआ था, तो इसीलिए मैं आपको दिखा रही हूँ, मैं बता दे रही हूँ आपको। मैंने इसमें चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो दोनों ही डाले हैं, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप ज़रूर डालना। तो इसके बाद मिक्स कर देंगे, हमारी फिलिंग बनके तैयार हो चुकी है। अब हमें momos बनाने हैं, तो एक आप कैबेज का पत्ता लेंगे इस तरह से और इसमें फिलिंग भर देंगे। खूब सारी फिलिंग मैंने भरी है, आप देख पा रहे होगे। अब इसको हमें रैप कर देना है, जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ उस तरह से ही आपको इसको रैप करना है। और बहुत ही ईजिली ये रैप हो जाता है और यकीन मानिए फिलिंग भी नहीं निकलती है और खाने में टेस्टी भी लगते हैं। और दूसरा मैं आपको दिखा रही हूँ, इसमें भी सेम प्रोसेस हमें रखना है। फिलिंग को खूब सारा भर देंगे, ऐसे फिलिंग में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी है। तो फिलिंग भरने के बाद दो, दोनों तरफ से इस तरह से रैप कर देंगे, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है। बहुत ही आसान तरीके से रैप हो जाता है। और जहाँ से हमने इसको रैप किया हुआ है ना, वो वाला पार्ट आपको नीचे रखना है, जिससे कि ये खुल ना जाए। लेकिन अगर आपको मुश्किल आ रही है, इसको ये खुल रहा है आपसे, तो आप क्या करें, आप धागा ले लेंगे और उससे इसको बांध देंगे, जिससे कि ये निकलेगी नहीं फिलिंग इसमें से बिल्कुल भी, और ये एज it is रहेगा। इसके बाद मैंने पैन लिया है, इसमें थोड़ा सा घी डाला है। आप बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर बिना घी बटर के भी आप इसको कुक कर सकते हो। तो इसके बाद असेंबल कर देंगे सारे momos को और इसके बाद लो टू मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए हमें इसको कुक कर लेना है। बहुत ही जल्दी बन के ये रेसिपी तैयार हो जाती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप ज़रूर इसको ट्राई करना। मैंने तो सिर्फ सुना था इसके बारे में, जब मैंने इसको ट्राई किया तो मैं अब तक इसको कई बार ट्राई कर चुकी हूँ। तो आज मैंने सोचा आपके साथ भी इसकी रेसिपी शेयर करती हूँ। जब कोई रेसिपी ऐसी है जो कि जल्दी बन जाती है और टेस्टी भी लगती है, तो मुझे लगता है आपके साथ ज़रूर शेयर करनी चाहिए। तो इस तरह से दोनों साइड से मैंने इसको कुक कर लिया है, हल्का सा कलर आ गया है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और ये देखिए हमारे momos बनके तैयार हैं। हेल्दी वर्जन में अगर आप इसको बनाना चाहते हो तो उसकी भी रेसिपी मैं आपके साथ लेकर के आऊँगी। वैसे तो ये मैदा के नहीं हैं तो हेल्दी तो हैं, लेकिन क्योंकि हमने इसमें सॉसेस का भी इस्तेमाल किया है तो उतने ज़्यादा हेल्दी भी नहीं है, क्योंकि मेयोनीज़ वगैरह हेल्दी ऑप्शन नहीं होता है। तो मैं हेल्दी वर्जन में भी आपके साथ ज़रूर से लेकर के आऊँगी। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं अब आपसे मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।